गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का इस UNIFOXLIVE परिवार में हार्दिक स्वागत है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि दिन की शुरुआत करते समय सुबह 10 बजे हम लोग यहाँ पर मिलते हैं अपने दो पोर्शन को कवर करने के लिए। पहला आता है current affairs, जिसे हम लोग समसामयिकी के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा आता है हमारा static gk. ऐसा जीके या ऐसी नॉलेज जो समय के साथ बदलती नहीं है, हमेशा चिरस्थायी रहने वाली चीज़ें। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो एग्जाम में हमेशा पूछी जाती हैं और हमेशा वो आती भी रहती हैं, और एक बार याद करते कर लेने के बाद हमेशा के लिए वो तैयार हो जाती हैं। तो ऐसी कुछ चीज़ों को तैयार करने का जिम्मा हमारे इस यूनिफॉक्स परिवार ने लिया है, और ऐसी चीज़ों को आप तक पहुंचाने का एक सरल माध्यम, एक सरल तरीके से एक सीरीज चलाई गई है जिसका नाम है भुला ना पाओगे। जैसा कि आप लोग देखते होंगे, इस भुला ना पाओगे सीरीज में चीज़ों को थोड़ा सा याद कराने का प्रयास किया जाता है, और निश्चित रूप से बिना आपके सहयोग के इसमें सफलता नहीं पाई जा सकती। और जितना स्नेह और जितना सहयोग आप लोगों का मिलता है, निश्चित रूप से इसमें हम लोग लगातार वृद्धि करते जा रहे हैं। और आप लोगों के जो कमेंट्स मिलते हैं, आप लोगों के जो क्वेश्चंस के सही आंसर मिलते हैं, या आपके जो पर्सनल व्हाट्सएप और मैसेज मिलते हैं, फेसबुक पर जो मैसेज मिलते हैं, निश्चित रूप से ये अपने आप में हम लोगों का बहुत अधिक उत्साह बढ़ाते हैं कि हम लोग जो प्रयास कर रहे हैं वो प्रयास सफलतापूर्वक आप तक पहुंच पा रहा है और आप लोग भी इससे लाभान्वित हो पा रहे हैं। इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए, जैसा कि आपको पता है, आज का दिन हमारा क्विज सेशन रहता है, जिसमें हमने बीते दो दिनों में जितना भी समसामयिकी पढ़ा है, जितना भी static gk पढ़ा है, या इसके अलावा कुछ एक दो टॉपिक इधर उधर से, इन सारी चीज़ों को लेकर के एक क्विज तैयार की जाती है। और उस क्विज के माध्यम से आप लोगों का एक परीक्षा, एक एग्जाम भी होता है, जिसमें यह देखा जाता है आपकी नॉलेज कितनी है और साथ में हमारी तैयारी किस हिसाब से चल रही है, आपका भी एक सेल्फ असेसमेंट, एक सेल्फ एनालिसिस पोर्टल भी जनरेट होता है। इसमें से कुछ नई चीज़ों को भी रखा जाता है ताकि केवल पुरानी पढ़ी हुई चीज़ें ही ना मिले, कुछ नई चीज़ें जानने का मौका मिले भी। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले आप सभी लोगों को वेरी गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, सत श्री अकाल। तो जल्दी जल्दी आप लोग जुड़ते जाइए ताकि हम लोग अपने इस सेशन की शुरुआत कर सकें। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, लगभग हमारे परिवार के सभी सदस्य ममता, मीनाक्षी, सुमन, साक्षी, प्रिया, ऋषि, अक्षित, अरविंद, देवेश, सुनिधि, रचना, रजत, हर्षित, लगभग हमारे परिवार के सभी लोग जुड़ते जा रहे हैं। मैं आपसे एक बार कहूँगा, ये बात मुझसे कई बार लोगों ने मैसेज पर भी कही है, मैं फिर से कहना चाहूँगा कि किसी का नाम लेना या किसी का नाम ना लेना, ऐसा मेरा कोई भी मोटो नहीं होता है। बस बात केवल ये रहती है कि जो नाम स्क्रीन पर जितना मुझे दिखाई दे आते हैं उन लोगों के नाम मैं ले लेता हूँ, और कई बार चूंकि आप लोगों का मैसेज इतने ज़्यादा होते हैं इस कारण से वो नाम ऊपर चले जाते हैं और मैं देख नहीं पाता हूँ, और चूंकि बार-बार चैट को स्क्रॉल करना पॉसिबल नहीं हो पाता इसीलिए मैं उन चीज़ों को नहीं देख पाता हूँ। लेकिन निश्चित रूप से बाद में सभी लोगों की चैट को फिर से देखा जाता है और सभी लोगों के क्वेश्चंस जो होते हैं उनको भी आंसर करने का प्रयास किया जाता है। तो आई होप आप लोग भी नाराज नहीं होंगे, चीज़ों की लिमिटेशन को समझते होंगे। इसके साथ मैं अपने इस सेशन को आगे बढ़ाता हूं। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ाते समय आप लोग देख पा रहे होंगे इस बैनर में आपसे पहली एक रिक्वेस्ट की गई कि अगर क्लास अच्छी लगती है तो एक लाइक बटन दबाने में कंजूसी आप ना करें। पहले ही कह दिया, अगर क्लास आपको लगती है कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंफॉर्मेटिव है तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने मित्रों तक भी शेयर करें। और आप लोग एक गेम और खेल सकते हैं और वो ये है कि ये जो कुछ सेशन होता है इस कुछ सेशन में आप अपने मित्रों को भी लेकर के आए। होगा क्या कि वो भी क्वेश्चंस के आंसर देंगे और आप भी क्वेश्चंस के आंसर देंगे, तो आप लोगों को ये अंदाजा लग जाएगा कि आपके जो मित्र हैं जो एग्जाम में पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, किसकी तैयारी का लेवल कितना अच्छा है। पहले क्या होता था, क्लास में मिलते थे, एक दूसरे से जानकारी होती रहती थी। अब क्लास में तो मिलते नहीं है, तो क्यों ना एक प्लेटफॉर्म पर आया जाए। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सब लोग आंसर देंगे, तो इससे हमें यह अंदाजा लगता रहेगा कि वास्तव में आप लोग आंसर कैसे दे रहे हैं, और आपको भी अंदाजा लगता रहेगा कि आपके जो साथी हैं, आपके जो मित्र हैं, उनकी तैयारी कैसे चल रही है और आपकी तैयारी कैसे चल रही है। दो चीजें होंगी, अगर तैयारी अच्छी चल रही है आपकी तो निश्चित रूप से आपको उत्साह मिलेगा कि और अच्छी तैयारी करनी है, और अगर तैयारी उनकी अच्छी चल रही है तो आप और प्रयास करेंगे कि और सही क्वेश्चंस के आंसर दे सकें। तो इस उम्मीद के साथ मैं आज की इस श्रृंखला को प्रारंभ करता हूं, और इसके साथ आपके सामने आने वाला है अब पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है इसको भी ध्यान से देख लीजिए। तो पहला क्वेश्चन बेसिकली है, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में विदेशी अंशदान विनिमय अधिनियम एफसीआरए पंजीकरण की अनुमति दी है। विदेशी अंशदान का मतलब है बेसिकली विदेशों से आने वाला पैसा। अगर इसको हम इंग्लिश में पढ़ें तो कहा जाता है The Union Home Ministry recently granted the Foreign Contribution Regulation Act FCRA registration to। तो आपको बताना है कौन से मंदिर के लिए इस प्रकार का अधिनियम लाया गया। चार ऑप्शन है आपके पास, पशुपतिनाथ टेम्पल, दूसरा है लिंगराज टेम्पल, तीसरा है गोल्डन टेम्पल और चौथा है चतुर्दश टेम्पल या चतुर्दश मंदिर। और <coughs> जितना मैं देख पा रहा हूं आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही आ गया है। ऑप्शन सी स्वर्ण मंदिर या golden temple is the right answer. और जैसा मैं देख पा रहा हूं जया मैम ने इसका रियल नेम भी लिखा है हरमंदर साहब। तो बेसिकली कहा जाता है कि हरमंदर साहब इस गुरुद्वारे का नाम था, लेकिन चूंकि इसके ऊपर सोने की एक परत चढ़ाई गई है इस कारण से अंग्रेजों ने इसे गोल्डन टेम्पल नाम दिया और बाद में ये गोल्डन टेम्पल के नाम से प्रसिद्ध हो गया और हिंदी में इसे स्वर्ण मंदिर के नाम से जाना जाता है और आप लोग जानते हैं कि अमृतसर में यह मंदिर स्थित है। इससे संबंधित आप लोगों को ऑपरेशन ब्लू स्टार भी याद हो गया, याद आ गया होगा। आप लोगों को याद आया होगा कि किस प्रकार से इंदिरा गांधी ने इस मंदिर को मुक्त कराया था। आपको याद आया होगा जरनैल सिंह भिंडरावाला, और भी बहुत सारी चीजें आपको याद आ गई होंगी। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई हैं। और याद रखिएगा कि जो स्वर्ण मंदिर है ऑप्शन सी वो इसका सही आंसर है। तो आई होप यहां तक की चीजें क्लियर हो गई। अब इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अब आपके सामने अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न आने वाला है। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है आपके नेशनल पार्क से संबंधित और प्रश्न पूछा गया है कि पेंच नेशनल पार्क कहां स्थित है। जी हां, इस नेशनल पार्क को मैंने जानबूझ करके पढ़ाया नहीं था, मैंने मध्य प्रदेश से संबंधित नेशनल पार्क को अभी आपके सामने डिस्कस नहीं किया था, लेकिन फिर भी मैंने इस क्वेश्चन को डाला है। तो निश्चित रूप से इसका आंसर है एमपी यानी मध्य प्रदेश। तो आप लोगों को ये याद रखना है कि पेंच नेशनल पार्क कहाँ स्थित है। तो बेसिकली पेंच नेशनल पार्क स्थित है मध्य प्रदेश में। आई होप आप लोगों को ये याद रहा होगा। चलिए इसके साथ अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है इसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के नए प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? कहा जाए नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का नया चेयरपर्सन किसे बनाया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, अनुपम खेर, रवि किशन, मनोज तिवारी और परेश रावल। तो अर्चना मैम का कहना है अनुपम खेर को बनाया गया है, कई लोगों का कहना है परेश रावल को बनाया गया है। अच्छा, कोई मनोज तिवारी में इंटरेस्टेड नहीं है? कोई है जो कहना चाहता हो कि नहीं मनोज तिवारी को बनाया गया? नहीं, मनोज तिवारी का मुझे कोई भी उम्मीदवार नहीं दिखाई दे रहा है और इसका सही आंसर है परेश रावल। बिल्कुल सही बताया, परेश रावल को नया नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का चेयरपर्सन बनाया गया। तो कोई बात नहीं, पहले अनुपम खेर को भी बनाया गया था, अब परेश रावल को भी बनाया गया है। तो परेश रावल का नाम आपको याद रखना है। अगर हम अभिनेता की बात करेंगे, अगर हम कॉमेडियन की बात करेंगे तो निश्चित रूप से एक सफल अभिनेता, एक सफल कॉमेडियन जिनका नाम सुनते ही चेहरे पे हंसी आने लगती है और आइकॉनिक मूवीज उन्होंने दी थी जैसे हेरा फेरी और भी बहुत सारी मूवीज हैं और आप लोगों को तो उसके डायलॉग भी याद है, ए राजू। तो निश्चित रूप से आप लोगों ने इनकी मूवीज भी देखी है और इस सिनेमा के क्षेत्र में, इस ड्रामा के क्षेत्र में इनके सराहनीय योगदान को पुरस्कृत करने के लिए इन्हें इस पद पर सुशोभित किया गया। तो आई होप इसके साथ साथ इस बॉलीवुड इंडस्ट्री को और भी कई सारी नई मूवीज मिलेंगी। आप लोगों ने देखा है आजकल बॉलीवुड मूवीज थोड़ी सी, या बॉलीवुड का जो सेक्टर है वो थोड़ा सा डिस्प्यूटेड है इस समय, कई सारी चीजें उनके ऊपर आरोप लग रहे हैं। निश्चित रूप से अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, आने वाले समय में जब जांच पूरी हो जाएगी और जो कंक्लूजन निकलेगा उसके साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए तो इसके साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन क्या है इसको भी देख लीजिए।
कहा जाता है where do we find the Asiatic lions in India, Bharat में एशियाई शेर कहां पाए जाते हैं? तो आप लोगों को अगर याद होगा तो हम लोगों ने जो नेशनल पार्क की सीरीज देखी थी उसमें बताया था कि कोई ऐसा नेशनल पार्क था जो एशियाटिक लायंस के लिए फेमस था, और आपको बस यही बताना है कि वो एशियाटिक लायंस बेसिकली या वो नेशनल पार्क कहां स्थित है। आपके सामने चार ऑप्शन है, गुजरात, रीवा, असम और हिमाचल प्रदेश। चार ऑप्शन है आपके सामने। जी, जितना मैं देख पा रहा हूं कई लोगों का आंसर लगभग सही है। श्वेता, संपत्ति, प्रिया, ऋषि या जितने लोगों ने भी ऑप्शन ए लिखा है, जया, आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। इसका सही आंसर है गुजरात में पाए जाते हैं एशियाटिक लायंस, और गुजरात में भी वो नेशनल पार्क जो इसके लिए फेमस है उसका नाम है Gir Forest नेशनल पार्क। आप लोगों को पता होगा गिर रिवर नेशनल पार्क, इसको हम लोग ऑलरेडी अपनी प्रीवियस सीरीज में देख चुके हैं, इसको याद भी कर चुके थे, और आपने देखा था कि इसका जो पिक्चर लगा था उसमें एशियाटिक लायंस का भी एक पिक्चर लगाया गया था इसकी क्लास में। तो आप लोगों को आई थिंक ये पहले से भी याद होगा और अब भी आपने इस चीज को रिवाइज कर लिया होगा। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी, और अगर यहां तक की चीजें क्लियर हो गई हैं तो हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन क्या है इसको ध्यान से देखिए। अब आपके सामने जल्द ही अगला क्वेश्चन आने वाला है। अगला क्वेश्चन है, हुबली रेलवे स्टेशन में, हुबली रेलवे स्टेशन को हाल ही में नाम बदल के क्या कर दिया गया है, जो कर्नाटक का हुबली रेलवे स्टेशन है। तो लिखा है Hubli railway station in Karnataka will now be known as, तो बताइए किस नाम से जाना जाएगा। आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला है क्रांतिवीर संगोली रायन्ना रेलवे स्टेशन, दूसरा है श्री सिद्धिरोध स्वामी जी रेलवे स्टेशन, तीसरा है पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन, और चौथा है प्रभा देवी रेलवे स्टेशन। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। और जितना मुझे दिखाई दे रहा है आप सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर है option B Shri Siddhirodh Swami ji railway station. बिल्कुल सही आंसर बताया आप लोगों ने। इसको हम लोगों ने current affairs की सीरीज में वैसे भी कंप्लीट कर लिया था, आप लोगों को पहले भी याद था, लेकिन पहले हम लोगों ने इस तरीके से रखा था कि बेसिकली ये किस रेलवे स्टेशन का नया नाम है, इस तरीके से प्रश्न को पूछा गया था। और जैसा कि हम लोगों का एक रूल है कि अगर सभी का आंसर सही आता है तो मेरी तरफ से आप लोगों को एक लाइक बनता है। इसके साथ हम इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अब निश्चित रूप से अगला क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है। बेसिकली अगर हम क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे तो कहा जाता है हाल ही में पहले बैच में इंडियन एयरफोर्स यानी भारतीय वायुसेना के कितने राफेल विमानों को औपचारिक रूप से शामिल किया गया। यह बात तो बिल्कुल सही है कि राफेल विमानों को इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया गया, लेकिन समस्या यह है कि कितने हैं, नंबर ऑफ राफेल विमान बताने हैं आपको। देखते हैं number of rifle Rafale fighter planes की बात आ रही है। चार ऑप्शन है आपके सामने। पहला ऑप्शन है दस, दूसरा ऑप्शन है थ्री, तीसरा ऑप्शन है फाइव और चौथा ऑप्शन है सिक्स। देखते हैं इसका आंसर कितने लोग बता पाते हैं।
जी हाँ, जितना मैं देख पा रहा हूं बिल्कुल सही आंसर है option five is the right answer. यानी जितने लोगों ने भी ऑप्शन सी बताया है पांच राफेल विमान, और आप लोगों को पता है कि फ्रांस से पांच राफेल विमान आए थे जिन्हें औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में शामिल कर दिया गया है। अच्छा, यहां पर चूंकि राफेल विमान की बात चल रही है तो एक बात और बता दें, ऐसी खबर आई है कल कि तिब्बत में जहां पर भारतीय सेना और चीन की सेना आमने सामने है, काफी पास है, वहां पर चीन ने ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाना चालू कर दिया है। ऑप्टिकल फाइबर केबल आप जानते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में प्रकाश वैद्युत तंतु के नाम से जानते हैं, इसका काम होता है इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ावा देना। तो निश्चित रूप से वहां पर वो अपने कुछ हब स्टैब्लिश करना चाहता है या निश्चित रूप से उसकी मंशा सकारात्मक नहीं है, इसलिए उसने भारत के अधिकार वाले या भारत के अधीन क्षेत्र वालों क्षेत्र पर कब्जा करना प्रारंभ किया है और ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछा रहा है। और आपको यह भी पता होगा कि निश्चित रूप से इस प्रकार की गतिविधि का भारत पुरजोर विरोध करता है और भारत ने हर क्षेत्र में हर मंच से इस बात का विरोध किया। यहां पर एक बात और बता दें, आपने एक नाम सुना होगा एससीओ, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो नेशनल सिक्योरिटी से संबंधित इस समिट में भारत देश के national security adviser Ajit Doval ji ने हिस्सा लिया था और कहा जाता है कि उसमें लगभग सभी देशों के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो एससीओ के मेंबर हैं उन सभी के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने हिस्सा लिया था। लेकिन न्यूज क्या है? तो न्यूज यह है कि अजीत डोभाल जी ने बीच में ही इस मीटिंग को छोड़ दिया। तो कहा जाता है बीच में छोड़ने पर न्यूज पॉजिटिव है या निगेटिव? तो कहा जाता है कि जो पाकिस्तान का जो सुरक्षा सलाहकार थे उन्होंने अपने पीछे जो मैप लगा रखा था उसमें कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बताया था और भारत ने इस गतिविधि का विरोध करते हुए अपना विरोध दर्ज कराया और अजीत डोभाल जी ने तुरंत उस मीटिंग को छोड़ दिया। तो निश्चित रूप से रूस ने भी पाकिस्तान की इस गतिविधि का विरोध किया है और आने वाले समय में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा तो वो भी हम लोग देखेंगे। तो चूंकि ये दो खास खबरें थी जो विरोध से संबंधित थी, इसीलिए हमने यहां पर आपको बता दिया। तो चलिए इसके साथ अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और आपके सामने अब अगला प्रश्न आने वाला है। तो अगला प्रश्न क्या कहता है इसको ध्यान से देखिए। यह क्वेश्चन अभी हाल ही में हम लोगों ने इनडायरेक्टली पढ़ा है। क्वेश्चन है गिरी नेशनल पार्क या Gir Forest नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यानी वन्य जीव अभ्यारण्य दोनों कहां स्थित हैं? आपके सामने चार ऑप्शन है, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। अभी हम लोगों ने एशियाटिक लायंस के बारे में पूछा था और अब basically Gir forest national park या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से आप सभी का आंसर बिल्कुल सही है, option B Gujarat is the right answer. और हम लोगों का रूल है तो मेरी तरफ से आपको फिर से एक लाइक बनता है। निश्चित रूप से आप लोग बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। क्लियर यहां तक की चीजें आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। और यहीं पर मेरा एक प्रश्न और है, ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन यह है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क में कहां पर रूल्स ज्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं? क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। नेशनल पार्क जिन्हें हम लोग राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिन्हें हम वन्य जीव अभ्यारण्य कहते हैं, इन दोनों में कहां पर ज्यादा रूल स्ट्रिक्ट होते हैं?
संजू यादव का कहना है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, मीनाक्षी का कहना है नेशनल पार्क में। कई लोग नेशनल पार्क कह रहे हैं, कई लोग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कह रहे हैं, लेकिन अधिकता है नेशनल पार्क कहने वाले लोगों की। तो निश्चित रूप से मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन्होंने कल का लेक्चर लिया था उनको ये क्लियर होगा, हमने wild life sanctuary, national park और बायोस्फीयर रिजर्व तीनों के रूल्स रेगुलेशन और सभी चीजों को डिटेल में बताया था और बताया था सबसे ज्यादा टाइट रूल्स होते हैं बेसिकली नेशनल पार्क के। तो आप में से जितने लोग भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कह रहे थे तो इतना याद रखिएगा, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं बल्कि नेशनल पार्क के रूल ज्यादा टाइट होते हैं, उससे कम टाइट होते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के, और सबसे ज्यादा रिलैक्सेंट होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एकदम फ्री जोन होता है, लेकिन सबसे ज्यादा रिलैक्सिव होते हैं बायोस्फीयर रिजर्व। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई हैं। श्वेता मैम ने हमेशा की तरह यहां पर वन टू थ्री करके बता दिया, सबसे ज्यादा स्ट्रिक्ट नेशनल पार्क, सेकंड नंबर पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और थर्ड नंबर पर बायोस्फीयर रिजर्व। आई होप आप लोग इस चीज को ध्यान रखेंगे। और निश्चित रूप से अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ने वाले हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इसको ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन आ गया है, कहा जाता है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का उद्देश्य 2024-25 तक मछली उत्पादन को कितना करना है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना aims to enhance fish production to, तो बताइए बढ़ा करके कितना करना है, इसको ध्यान से देख लीजिए। देखते हैं इसका आंसर कितने लोग बता पाते हैं। हम लोगों ने जो current affairs का सेशन लिया था, निश्चित रूप से वहां पर इसकी क्वांटिटी को भी डिस्कस किया गया था। मैं चारों ऑप्शन पढ़ के बता देता हूं। पहला है थर्टी लाख टन, तीस लाख टन, दूसरा है फोर्टी लाख टन, चालीस लाख टन, तीसरा है फिफ्टी लाख टन, पचास लाख टन, और डी है सिक्सटी लाख टन, साठ लाख टन। और जितना मुझे दिखाई दे रहा है आप में से कुछ लोगों ने बी आंसर भी किया है, लेकिन अधिकतर लोगों का ए आंसर है और A answer is the right answer. आप सभी लोगों को ए आंसर यानी कि तीस लाख टन बिल्कुल सही आंसर है। तो जितने लोगों ने भी तीस लाख टन बताया है उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। और यहां पर एक बात हम आपको और बता दें कि कहा जाता है कि इसके प्रोडक्शन को बढ़ा करके इतना कर दिया जाएगा, निश्चित रूप से लोगों की आमदनी को बढ़ाया जा सके। आप जानते हैं इससे संबंधित मछली उत्पादन से संबंधित एक ऑपरेशन भी है। आप में से बता सकता है मछली उत्पादन को बढ़ाने के लिए भारत में कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? देखते हैं कितने लोग उस ऑपरेशन का नाम बता सकते हैं। कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन का नाम बता दीजिए। ई गोपाला नहीं है, ऑपरेशन का नाम बताना है। जी हाँ सुषमा मैम बिल्कुल सही बताया, सुषमा जया बिल्कुल सही बताया। आंसर है ब्लू रिवॉल्यूशन। तो बेसिकली मछली पालन से संबंधित भारत में एक क्रांति चलाई गई थी जिसका नाम था नीली क्रांति या ब्लू रिवॉल्यूशन। ठीक है, ई गोपाल की बात करेंगे। ई गोपाला एक मोबाइल ऐप है। बेसिकली इस ऐप के तहत या इस पोर्टल के तहत जो किसान है या वो लोग जो मछली का उत्पादन करते हैं और वो लोग जो मछली को खरीदना चाहते हैं उनके बीच में एक प्लेटफॉर्म जनरेट होगा जिससे लोग आसानी से अपने माल को बेच सकेंगे और माल को खरीद सकेंगे। तो निश्चित रूप से एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा, एक ऐसा मार्केट होगा जहां पर मछली की खरीदना और बेचना आसान हो सकेगा ताकि आमदनी को बढ़ाया जा सके। और बीच के जो बिचौलिए है, बीच के जो आ, मार्जिन को खाने वाले जो मीडिएटर होते हैं उनसे भी रोका जा सके। तो आई होप यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। अगला क्वेश्चन अब आपके सामने आने वाला है। तो अगला क्वेश्चन बेसिकली क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 9 कहता है special rhino protection force SRPF has been currently deployed across. कहा जाता है विशेष राइनो सुरक्षा बल वर्तमान में कहां पर तैनात किया गया। अब राइनो सुरक्षा बल तो वहीं पर तैनात किया जाएगा जहां पर राइनोसोरस होंगे। तो आप लोगों को बस ये देखना है कि राइनोसोरस के लिए कौन सा नेशनल पार्क फेमस है। खैर फिर भी मैं ऑप्शन पढ़ देता हूं। पहला ऑप्शन है jim corbett नेशनल पार्क, दूसरा है Kaziranga नेशनल पार्क, तीसरा है Gir national park and fourth one is Manas national park. आपके सामने चारों ऑप्शन भी आ चुके हैं, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। और निश्चित रूप से आपने मेरे द्वारा बताई गई हिंट से पहले ही आंसर देना चालू कर दिया था और हिंट से भी आपको समझ में आ गया होगा कि बस ये बताना है कि name of the national park which is famous for rhinoceros. तो आंसर है Kaziranga नेशनल पार्क जो असम में स्थित है। निश्चित रूप से आप सभी लोगों को ऑप्शन बी आ रहा है, तो option B is the right answer. तो मेरी तरफ से आप लोगों को एक लाइक बनता है और निश्चित रूप से आप सभी का आंसर बिल्कुल सही आया। और प्रिया मैम ने बता दिया है कि बेसिकली ये असम में स्थित है, बिल्कुल सही आंसर बताया। और मैंने ये भी बताया था कि इस बार जो रेनी सीजन था, इस बार जो वर्षा का मौसम था, उसमें कई सारे राइनोसोरस को नुकसान भी पहुंचा है। तो निश्चित रूप से समसामयिकी की दृष्टि से, current affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये अधिक महत्वपूर्ण या बहुत अधिक इंपॉर्टेंट भी है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें समझ में आई होंगी, आप लोगों को इंटरेस्ट भी क्रिएट हो रहा होगा। और जितना आप लोगों के आंसर देने की स्पीड दिखाई देती है तो निश्चित रूप से मुझे भी लगता है कि आप लोग चीजों को पॉजिटिवली लेकर के चल रहे हैं। तो अगर आपको चीजें पॉजिटिव लग रही हैं, अगर आपको लग रहा है कि चीजें इंपॉर्टेंट है, तो लाइक कर दें और अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ें। तो आपके सामने अब अगला क्वेश्चन आने वाला है, क्वेश्चन नंबर 10। अब क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है, इसको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कि भारत के उस राज्य का नाम बताना है जहां पर राष्ट्रीय उद्यानों या नेशनल पार्क की संख्या सबसे अधिक है। Is the state with the highest number of national park in India. Option 4 है राजस्थान, केरल, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी सी डी में ऑप्शन भी दिए गए हैं। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। मुझे उम्मीद थी और बिल्कुल सही उम्मीद थी, आप सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आया ऑप्शन डी यानी Madhya Pradesh is the right answer. याद रखिएगा मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क की संख्या सबसे अधिक है और मध्य प्रदेश में फेमस है। आप जानते हैं कि अगर भारत में वर्तमान समय में हीरा कहीं से निकाला जाता है तो मध्य प्रदेश के पन्ना से ही निकाला जाता है। हाल ही में अगर हम पीछे बीते कुछ सालों की बात करें तो जी हां, काफी बड़े-बड़े हीरे या कई करोड़ के हीरे यहां से निकल के सामने आए हैं। तो आई होप आप लोग याद रखेंगे मध्य प्रदेश के पन्ना से हीरा निकाला जाता है और मध्य प्रदेश ही वह राज्य है जहां पर सबसे अधिक संख्या में नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं। क्लियर हो गई यहां तक की चीजें? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या है, इसको भी ध्यान से देखिए।
आगे आने वाला है क्वेश्चन नंबर 11। तो कहा जाता है भारत में दूसरी और दक्षिण भारत की पहली किसान रेल आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से कहां के लिए चलाई गई? निश्चित रूप से भारत की दूसरी है और दक्षिण भारत की पहली है, तो हमने वहां पर बताया था, तो अब आपको यहां पर बताना है कि बेसिकली वो आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से चलेगी तो, लेकिन आएगी कहां तक? ऑप्शन चार है, पहला है कोलकाता, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है मुंबई और चौथा है पटना। आपके सामने चार ऑप्शन है और जैसा मुझे दिखाई दे रहा है आप सभी लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, यानी option B Delhi is the right answer, Delhi बिल्कुल सही उत्तर है। आप सभी लोगों चूंकि एकदम सही आंसर दे रहे हो तो मेरी तरफ से आप लोगों को एक लाइक बनता है। निश्चित रूप से आप सभी लोग फाइटर हैं हमारे आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। एक बात आपको और बता दें, कई बार हमारे दिमाग में एक चीज आती है कि नंबर ऑफ पोस्ट कम है, ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा है या कॉम्पिटेंट बहुत ज्यादा है, उसके लिए परेशान नहीं होना। नंबर ऑफ रियल फाइटर्स जो वास्तव में उस जॉब को डिजर्व करते हैं उनकी संख्या बहुत कम होती है और कंपटीशन भी उनके बीच में होता है। तो जो बाकी तो भीड़ होती है, बाकी तो क्राउड होता है, तो आपको क्राउड से परेशान नहीं होना, जो आगे कॉम्पिटिटर है उनको ध्यान से देख के चलना है। और निश्चित रूप से कॉम्पिटिटर की बात करेंगे तो नंबर ऑफ पोस्ट क्रॉस 10, यानी जितनी भी संख्या है उनसे 10 गुने तक ही फाइटर होते हैं, रियल फाइटर। उसके बाद तो सब नारियल ही होते हैं, कोई रियल नहीं होता। तो निश्चित रूप से आने वाले समय में भी आपको इस बात का ध्यान रखना है और कभी डरना नहीं है। पोस्ट कम निकले ज्यादा निकले उसके लिए परेशान नहीं होना, अपने आप को तैयार रखना है क्योंकि आपको केवल एक पोस्ट चाहिए अपने लिए और निश्चित रूप से इस विश्वास के साथ काम करेंगे तो आपको वो पोस्ट भी मिल जाएगी। और आपको एक बात बता दूं, इससे जुड़ी हुई एक छोटी सी घटना जो मेरे होम टाउन में हुई थी, मैं उसको भी आपको बताऊंगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन क्या है, इसको ध्यान से देखिए। इसका आंसर तो ऑलरेडी हो चुका है ऑप्शन बी यानी दिल्ली। अगला क्वेश्चन है आत्महत्या रोकथाम दिवस। निश्चित रूप से सुसाइड की बात करेंगे तो आज की डेट में युवा के बीच में सुसाइडल टेंडेंसी काफी आम होती जा रही है, तो इस पर रोकथाम लगाई जानी चाहिए, इसके लिए एक दिवस मनाया जाता है। तो आपको बताना है कि वर्ल्ड सुसाइडल प्रिवेंशन डे कब मनाया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन है, देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर बता पाते हैं। ऑप्शन है six of September, seventh of September, eighth of September और टेंथ ऑफ सितंबर, 10 सितंबर। देखते हैं कितने लोग आंसर बता पाते हैं। और जी हां, आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया, 10 सितंबर इज द राइट आंसर। जी बिल्कुल सही बताया, 10 सितंबर सो को आत्महत्या रोकथाम दिवस के रूप में मनाया जाता है। जीवन में तनाव या जीवन में परेशानियां सबके पास हैं, लेकिन परेशानियों से हार करके या आत्महत्या एक रास्ता मान करके ऐसे कदम को आगे बढ़ाना कहां तक उचित है। और निश्चित रूप से परेशानियां समाप्त नहीं होती, बल्कि आप परेशानियों को और ज्यादा बढ़ा जाते हैं। अगर आप साथ में होते हैं तो परेशानियों में कुछ अपना भी हिस्सा देते हैं निश्चित रूप से, और वो सॉल्व होती हैं। लेकिन आपके चले जाने से कौन सी परेशानी समाप्त हो जाने वाली है? कोई परेशानी समाप्त नहीं होती। अपने चाहने वालों को, अपने मित्र को, अपने परिवार के लोगों को आप दुखी करके ही जाते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप में से ऐसे जितने भी मित्र हैं जो लोग ऐसे किसी भी व्यक्ति के संपर्क में आते हैं जिसके अंदर सुसाइडल टेंडेंसी है, उसको कोप अप, उसको ऐसा जागरूक करने का प्रयास करेंगे कि वो ऐसे गलत हरकत ना करे। और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे परिवार में तो ऐसा कोई नहीं है जो इस प्रकार के मानसिकता को रखता है। आई होप आप लोग इन सारी चीजों से दूर रहते हैं, लेकिन फिर भी डे तो याद रखना है। याद रखिएगा वर्ल्ड सुसाइडल प्रिवेंशन डे कब मनाया जाता है, तो टेंथ ऑफ सितंबर को। आई होप आप लोगों ने यहां तक की चीजें याद कर ली हैं, और यहां तक की चीजें याद कर ली हैं तो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ा जाए। तो अब आपके सामने अगला क्वेश्चन भी आने वाला है। अगला क्वेश्चन क्या है, इसको ध्यान से देखिए। ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, निश्चित रूप से चीजें छोटी हैं, मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। बेसिकली हमने जो क्वेश्चन पूछा था वो रेड डेटा बुक से संबंधित था। क्वेश्चन ये था, रेड डेटा बुक से संबंधित हमने चार स्टेटमेंट दिए थे, आपको बस ये बताना था इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। मैं एक एक करके चार स्टेटमेंट पढ़ देता हूं और आपको बताना होगा ए बी सी डी में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। मैं जानता हूं कई लोगों का यह कहना है कि क्वेश्चन विजिबल नहीं है, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा हो गया था इसलिए विजिबल नहीं है, मैं पढ़ के बता रहा हूं। क्वेश्चन है, the state document established for documenting rare and endangered species of animal, plant and fungi as well as local subspecies that exist within the territory or the state or country. कहा जाता है एक ऐसा डॉक्यूमेंट, एक ऐसा दस्तावेज जिसमें संकटग्रस्त जंतु, पेड़ पौधे या कवक या वहां की स्थानीय प्रजातियां या स्थानीय स्वजातियों से संबंधित जो किसी क्षेत्र या किसी देश से संबंधित होती हैं, उनका डॉक्यूमेंट या उनका वर्णन मिलता है। पहला तो यह है। अब दूसरा क्या है, ऑप्शन बी कहता है red data book of animal compiled in 1999 by the environment agency needed a periodic revision as a result of change in wild life distribution and habitat. कहा जाता है कि red data book of animal, जंतुओं के लिए रेड डेटा बुक जो 1999 में एनवायरमेंटल एजेंसी यानी पर्यावरण एजेंसी के द्वारा बनाई गई और एक इसको पीरियोडिक रिवीजन, इसको लगातार अपडेट किया जाता है। ऑप्शन सी कहता है the rare document establish and documenting only in rare and endangered species of animals. इसमें एक ऑप्शन ये भी कहता है कि केवल जंतुओं के डेटा को ही रखता है। और इसके अलावा ऑप्शन डी कहता है रिकॉग्नाइज इंडिविजुअल ग्रुप्स और institutions for distinguished service at the field associated with the conservation biology and whose work further to be SCB mission. कहा जाता है कि ऐसे लोग जिन्होंने बायोलॉजी को आगे बढ़ाने के लिए, जिन्होंने विशेष प्रकार के कामों को करने के लिए अपना महान योगदान दिया, उनके कंट्रीब्यूशन को भी ध्यान रखने के लिए ऐसा किया जाता है।
तो आई होप आप में से लगभग सभी लोगों को आंसर क्लियर हो रहा है और मैक्सिमम लोगों का आंसर सही भी है। Option A is the right answer. जितने लोगों ने ऑप्शन बी कहा है, मैं ये कहना चाहूंगा ऑप्शन बी में केवल एनिमल लिखा है, और हम लोगों ने कल अगर रेड डेटा बुक की बात की थी तो हमने बताया था एनिमल के साथ साथ प्लांट भी इन्वॉल्व होते हैं, तो केवल एनिमल लिखा है इसलिए ऑप्शन बी गलत हो जाता है और option C option D already गलत है। तो जी हां, जितने लोगों ने ऑप्शन ए कहा है परेशान मत होइए, जो हमारा प्लांट ऑफ लव है, प्यार का पौधा है, निश्चित रूप से आपका आंसर भी बिल्कुल सही है और निश्चित रूप से आप सभी लोग आंसर अपना सही दे रहे हैं। Option A is the right answer. Clear? चलिए, तो ये विजिबल नहीं था इसलिए हमने पढ़ के सुना दिया आपको। अब आपके सामने अगला क्वेश्चन आने वाला है, अगला प्रश्न आने वाला है और अगला प्रश्न हमारे current affairs से संबंधित है और ये संबंधित है फेमस पर्सनालिटी जिनकी हाल ही में डेथ हुई है, नाम है प्रोफेसर गोविंद स्वरूप। तो आपको बताना है प्रोफेसर गोविंद स्वरूप जिनकी हाल ही में डेथ हो गई है, मृत्यु हो गई है, आपको बताना है कि ये किस क्षेत्र से संबंधित थे। आपके सामने चार ऑप्शन है। कहा गया father of Indian organic farming, भारतीय जैविक खेती के पिता, फादर ऑफ इंडियन फिलोसफी, भारतीय दर्शन के जनक, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा, भारतीय सिनेमा के जनक और father of Indian radio astrology, भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान के जनक। और निश्चित रूप से आप सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया, मेरा लाइक आपके लिए है और निश्चित रूप से इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी father of Indian radio astronomy, यानी भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान के जनक। आप सभी लोग जानते हैं एक फेमस पर्सनालिटी है, हमने आपको बताया था भारत में ऊटी में इन्होंने अपना एक टेलीस्कोप लगाया था और निश्चित रूप से भारत में इनके कंट्रीब्यूशन को, जो स्पेस की फील्ड में इनका जो कंट्रीब्यूशन है उसे कभी नकारा नहीं जा सकता। निश्चित रूप से कहा जाता है जो टाइफर था, Tata Institute of Fundamental Research, वहां पर भी रेडियो एस्ट्रोलॉजी के डिपार्टमेंट के हेड के रूप में भी इन्होंने काफी समय तक देश की सेवा की, देश में अपना सराहनीय योगदान दिया। तो आई होप ऐसे महापुरुष या ऐसे प्रसिद्ध वैज्ञानिक के निधन पर हम सभी लोगों को दुख है, लेकिन निश्चित रूप से ऐसी पर्सनालिटी है तो हमें इनका नाम भी याद रखना चाहिए। और ये फादर ऑफ इंडियन या रेडियो, इंडियन रेडियो एस्ट्रोलॉजी हैं, तो निश्चित रूप से ये अपने आप में एक हिस्टोरिकल न्यूज के रूप में भी सामने आता है। तो यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी। जी हाँ, अब देखिए radio and diversity, Priya ma'am world radio day की बात की थी, बिल्कुल सही है, लेकिन यहां पर वर्ल्ड रेडियो डे अभी नहीं आ रहा है। अगला क्वेश्चन अब आपके सामने आने वाला है। अगला क्वेश्चन क्या है इसको ध्यान से देख लीजिए। क्वेश्चन बेसिकली है इंदिरा गांधी पीस प्राइज 2019। कहा जाता है वर्ष 2019 के लिए प्रसिद्ध या प्रतिष्ठित इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इंग्लिश में अगर कहा जाए तो who has been conferred with the prestigious Indira Gandhi Peace Prize for the year 2019। आपके सामने चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है आपका एलन जॉनसन सरलिफ, दूसरा है सर डेविड एटनबरो, तीसरा है तेनेजा फाजकोस्का और चौथा है शेख हसीना। आपके सामने चार ऑप्शन भी आ चुके हैं। देखते हैं इसका आंसर कितने लोग बता पाते हैं। और जितना मुझे अंदाज है और जितना मैं देख पा रहा हूं सभी का आंसर सही है। थोड़ा और लोग आंसर दे दें ताकि क्लियर हो जाए। चलिए, जी हाँ, आप सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया, option D, sorry option B, यानी sir David Attenborough is the right answer. आपको यह नाम याद रखना है, सर डेविड एटनबरो को वर्ष 2019 के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार दिया गया। फिर कहा जाता है ये एक इंग्लिश ब्रॉडकास्टर थे या हिस्टोरियन थे। हिस्टोरियन माने इतिहासकार और इंग्लिश ब्रॉडकास्टर मतलब होता है अंग्रेजी में समाचार पत्रों को पढ़ने वाले। और इन्होंने बीबीसी में, बीबीसी आप जानते हैं एक बहुत पॉपुलर न्यूज एजेंसी है, उसमें भी अपना योगदान दिया है। और इन्होंने जो हमारा प्लेनेट है, जो हमारा पृथ्वी है, उसकी बायोडाइवर्सिटी यानी जैव विविधता को प्रोटेक्ट करने के लिए, यानी सुरक्षित रखने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए, संरक्षित रखने के लिए अपना महान योगदान दिया और इस कारण से इन्हें यह पुरस्कार भी दिया गया है। क्लियर? तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें समझ में आ गई होंगी। और यहां पर मैं एक बात आपको और बताना चाहूंगा कि जो इंदिरा गांधी पीस प्राइज होता है बेसिकली वो दिया जाता है इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा। और इस इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा इसमें जो पुरस्कार राशि होती है उसकी कीमत होती है 25 लाख रुपए। तो बेसिकली 25 लाख रुपए की पुरस्कार राशि से इनको सम्मानित किया गया। तो आई होप आप लोगों को ये एडिशनल जानकारी भी याद रहेगी। और इसके साथ मैं आगे बढ़ता हूं और जल्दी से अगले क्वेश्चन की तरफ आगे आता हूं। तो अगला क्वेश्चन क्या है इसको भी ध्यान से देख लीजिए। अगला क्वेश्चन हमारे कल के सेशन से संबंधित है। कहा जाता है कि most famous of its amazing black buck population, the Blackbuck National Park is located in which state of India? Black buck जो अपनी अद्भुत आबादी के लिए प्रसिद्ध है, ऐसा national park Blackbuck national park, ये भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला है राजस्थान, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है गुजरात और चौथा है मध्य प्रदेश। देखते हैं आप में से कितने लोग सही आंसर बताते हैं और निश्चित रूप से आप सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। और मेरा लाइक करना, मेरा थंब दिखाना इस बात का प्रूफ है कि आप सभी का आंसर लगातार सही है। और श्वेता मैम ने इसके आगे एडिशनल इंफॉर्मेशन दे दी कि बेसिकली गुजरात के भावनगर में। तो चलिए अच्छी बात है, याद रखिएगा Blackbuck National Park हम लोगों ने कल ही याद कर लिया था कि ये गुजरात में स्थित है। क्लियर? अच्छा एक बात बताइए, आप लोगों को याद आया कि हम लोगों ने कल याद किए थे अंडमान निकोबार के नेशनल पार्क? आई होप आप लोगों को याद होगा, हम लोगों ने चार नेशनल पार्क याद किए थे अंडमान निकोबार के। देखते हैं कितने लोग नाम बता पाते हैं।
आप में से कितने लोग हैं जो चारों नेशनल पार्क के नाम बता पाते हैं? जल्दी से बताइए, देखते हैं कौन फर्स्ट आता है। जी हाँ, हमारा फर्स्ट कंटेस्टेंट आ चुका है आरती, फिर मीनाक्षी और फिर उसके बाद प्रिया, श्वेता, दीपिका, जया, रजनी, संगीता, लगभग सभी का आंसर बिल्कुल सही आता जा रहा है। तो पहला था कैंपबेल बे नेशनल पार्क, दूसरा था Mahatma Gandhi marine national park, तीसरा था Rani Jhansi marine national park और चौथा था Saddle Peak national park. Saddle Peak के बारे में भी बताया था हमने कि बेसिकली ये नेशनल पार्क चूंकि वहां की एक ऊंची चोटी है, इसी के लिए उसका वहां का नाम सैडल पीक नेशनल पार्क रख दिया गया। तो आई होप आप लोगों को ये चीज याद है। मुझे बड़ी खुशी है कि आप लोगों ने चारों नेशनल पार्क के नाम याद रखे। तो अगर आपको याद है तो हम लोगों को आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ना चाहिए। तो निश्चित रूप से अगला क्वेश्चन अब आपके सामने आने वाला है और अगला क्वेश्चन बेसिकली रिलेटेड है जुल्फिकार से संबंधित। ये जो पहला शब्द है जुल्फिकार, किसी को याद आया ये जुल्फिकार कहां और सुना है आपने? आई होप आप में से जो लोग वेब सीरीज के प्रेमी हैं उन्होंने मिशन जुल्फिकार के बारे में सुना होगा। किसी को याद है मिशन जुल्फिकार? हमारे परिवार के पहले एक सदस्य हुआ करते थे अनुराग जी, उनके पास वेब सीरीज का खजाना था, वो हमेशा कुछ ना कुछ बताते रहते थे। चलिए, किसी ने नहीं सुना तो मैं इसके बारे में बता देता हूं। जी हाँ, इसका आंसर तो बिल्कुल सही बता दिया आप लोगों ने। मैं पहले क्वेश्चन को पढ़ देता हूं, क्वेश्चन का आंसर बता देता हूं, फिर इसके आगे की चीजों को बताऊंगा। तो क्वेश्चन कहता है Zulfiqar 99 is an annual 3 day naval exercise which country that was held near the strategic strait और हरमुज। कहा जाता है जुल्फिकार 99 किस देश के वार्षिक 3 दिवसीय नौसेना अभ्यास है जो होर्मुज के रणनीतिक जल डमरू मध्य, जल डमरू मध्य जिसको स्टेट कहा जाता है, के पास आयोजित किया गया। तो आप में से चार ऑप्शन है आपके पास, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ओमान और ईरान। तो चार ऑप्शन में से आप लोगों को आंसर बताना था और आपको हम बता दें इसका सही आंसर है बेसिकली ऑप्शन डी ईरान। तो बेसिकली ईरान में ये 3 दिन की एक्सरसाइज को, नेवल एक्सरसाइज को किया गया। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो नेवल एक्सरसाइज है, ये नेवल एक्सरसाइज उस समय किया गया जब निश्चित रूप से अमेरिका की तरफ से यहाँ पर कई सारे विरोधी गतिविधियां की जा रही हैं। तो निश्चित रूप से ये अमेरिका की तरफ एक इशारा है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं। तो निश्चित रूप से जितने भी नेवल एक्सरसाइज होती हैं उनमें लोग अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हैं, अपने शक्ति का प्रदर्शन करते हैं। अब रही बात वेब सीरीज की, तो आपने सुना होगा अमेजन प्राइम की एक वेब सीरीज है द फैमिली मैन, जिसमें मनोज वाजपेयी ने किरदार निभाया था। तो बेसिकली अगर आप में से कभी किसी ने उसको देखा हो तो बेसिकली वहां पर एक जुल्फिकार नाम आया था कि मनोज वाजपेयी एक मिशन का पीछा कर रहा है, उस मिशन का नाम था मिशन जुल्फिकार। चलिए, ये तो एक मजाक वाली बात हो गई। आप लोगों को यहाँ पर जुल्फिकार 99 याद रखना है कि बेसिकली 3 दिन की नेवल एक्सरसाइज थी जो बेसिकली ईरान में कंडक्ट कराई गई है, ईरान के द्वारा कंडक्ट कराई गई। आई होप आप लोगों को यहाँ तक की चीजें समझ में आ गई होंगी। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन अब आपके सामने आने वाला है। और अगला क्वेश्चन क्या है इसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा नेशनल पार्क अंडमान निकोबार में लोकेटेड नहीं है, सॉरी लोकेटेड नहीं है। ऑप्शन देख लीजिए, कैंपबेल बे नेशनल पार्क, दूसरा है महात्मा गांधी नेशनल पार्क, तीसरा है सेडल पीक नेशनल पार्क और चौथा है ऑल ऑफ दीज। जी हाँ, आप लोगों का बिल्कुल सही है। जो ऑप्शन चौथा है उसमें ये होना चाहिए था नन ऑफ दीज, तो नन ऑफ दीज की जगह ऑल ऑफ दीज हो गया। तो बेसिकली ये चारों नेशनल पार्क अंडमान निकोबार में स्थित हैं। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन में आखिरी में नन ऑफ दीज होना चाहिए था, नन ऑफ दीज की जगह ऑल ऑफ दीज हो गया है। तो ये चारों नेशनल पार्क कहाँ स्थित हैं? अंडमान निकोबार में स्थित हैं। और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने पहले ही आपको रिवाइज करा दिया था। अच्छा, आप लोग बता सकते हैं कि वो चौथा नेशनल पार्क जो इसमें मेंशन नहीं है वो कौन सा नेशनल पार्क इसमें मेंशन नहीं है जो हम लोगों ने चार पढ़े? देवेश आपको क्लियर हो गया, ये तीनों नेशनल पार्क ऑलरेडी हैं अंडमान निकोबार में ही, और चौथा रानी झांसी, ये चारों नेशनल पार्क अंडमान निकोबार में स्थित हैं। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया है। तो ये सभी उपस्थित हैं, ऐसा कोई भी नेशनल पार्क नहीं है जो यहां पर ना हो। आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग अगला क्वेश्चन अब आपके सामने आने वाला है और अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको भी ध्यान से देखिए। और देखिए इसके साथ UNIFOXLIVE ने आपके लिए एक मैसेज भेजा है कि निश्चित रूप से हमारी जो क्लास होती हैं कई बार वो क्लास सरप्राइजिंगली लगा दी जाती है, कई बार लेट शेड्यूल करके लगाई जाती हैं। अगर आपको उनकी जानकारी नहीं है तो हो सकता है हमारी कुछ इंपॉर्टेंट क्लास को आप मिस कर दें। तो हमारा ये कहना है कि अगर आपने नोटिफिकेशन बेल को टैप कर रखा है, आपने लाइक कर रखा है, सब्सक्राइब कर रखा है, तो आपको समय रहते इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, आपके पास वो वीडियो अपने आप आ जाएंगे। तो निश्चित रूप से उनको आप देख सकते हैं, उनसे सीख सकते हैं, उनसे लाभ उठा सकते हैं। और जी इतना मैं जानता हूं कि क्लासेस, लाइव क्लास और बाद में देखी गई क्लास में थोड़ा सा तो अंतर होता है। लाइव क्लास में आप पूरी तरह से एक्टिव होते हैं, आपको क्लास वाली एक फील आ रही होती है, बाद में क्लास देखते समय एक वीडियो वाला फील आ जाता है। निश्चित रूप से बाद में आपको नॉलेज तो मिलती ही मिलती है, ऐसी बात नहीं है कि आपको नॉलेज कहीं कम हो जाएगी, नॉलेज वैसी ही मिलने वाली है, लेकिन यहाँ पर आपका पार्टिसिपेशन भी काउंट होता है, वहां पर आपका पार्टिसिपेशन दिखाई नहीं देता। तो आई होप आप लोग इन चीजों को ध्यान रखे होंगे। और ये क्वेश्चन क्या है इसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य, अभ्यारण्य जिसको हम लोग कहते हैं गैंगेटिक डॉल्फिन के लिए प्रसिद्ध है और सागर मगरमच्छ और घड़ियाल जिसको एलिगेटर के लिए प्रसिद्ध भी है। अगर इसको कहा जाए तो which of the following sanctuary is famous for rare Gangetic dolphins and also for मगर जिसको हम लोग क्रोकोडाइल कहते हैं एंड घड़ियाल एलिगेटर। चलिए देखते हैं इसका आंसर कितने लोग बता पाते हैं। इसके चार ऑप्शन बता देते हैं। पहला है कच्छ नेशनल पार्क, दूसरा है Mahatma Gandhi marine national park, तीसरा है Gahirmatha marine wild life sanctuary और चौथा है नेशनल चंबल सेंचुरी।
इस क्वेश्चन को जानबूझकर आपके सामने रखा गया। ये क्वेश्चन अगर हम बताया जाए कि हमने जो चीजें पढ़ाई थी उनसे आउट ऑफ सिलेबस रखा गया, क्योंकि यहाँ पर एक नदी के बारे में भी बताना चाहते थे। इसका सही आंसर है बेसिकली ऑप्शन डी, यानी नेशनल चंबल सेंचुरी। तो याद रखिएगा नेशनल चंबल सेंचुरी जहाँ पर क्रोकोडाइल मगरमच्छ, एलिगेटर घड़ियाल और इसके अलावा जो रेयर डॉल्फिन है, गंगा की डॉल्फिन है, उनके लिए प्रिजर्व किया गया है। अब यहाँ पर एक प्रश्न आता है, चंबल नदी की अपने आप में एक विशेषता है। कहा जाए कि भारत की पवित्र नदी कौन सी है, तो भारत की पवित्र नदी में तो एक ही नाम आता है और वह है रिवर गंगा, मां गंगा। अगर कहा जाए कि भारत की सबसे शुद्ध पानी की नदी कौन सी है, प्योर वाटर, जिसमें गंदगी सबसे कम है, उसका आंसर है बेसिकली चंबल। याद रखिएगा चंबल एक ऐसी नदी है जो सबसे कम शहरी क्षेत्रों से होकर के गुजरती है और निश्चित रूप से आप में से हमारे जो दिल्ली पुलिस के साथी हैं जो ऑलरेडी इस लेक्चर को पढ़ चुके हैं, उनको हम लोगों ने चंबल रिवर के बारे में हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, यहाँ बताया भी था कि बेसिकली ये सबसे कम शहरी क्षेत्रों से गुजरती है, तो जो कूड़ा वगैरह है, जो भी गार्बेज है, वो इसमें सबसे कम जाता है, इसीलिए इस नदी का जल सबसे अधिक शुद्ध है। और एलिगेटर जो घड़ियाल है उसका प्रजनन केंद्र, इसके अलावा मगर और गैंगेटिक डॉल्फिन जो गंगा की डॉल्फिन है, इन सारी चीजें। और आप लोगों को जो ज्योग्राफी क्लास में बताया गया था नेशनल एक्वेटिक एनिमल वगैरह, वो सारी चीजें तो आप लोगों को ऑलरेडी याद ही होंगी। तो आई होप आप लोगों ने जितने भी हमारे दिल्ली पुलिस के साथी हैं उन सारी चीजें उन लोगों को याद आ चुकी होंगी और यहां पर भी आप लोगों को चीजें क्लियर हो गई। चलिए इसके साथ अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है इसको ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन बेसिकली नेशनल पार्क से संबंधित कुछ पॉइंट है। तो कहा जाता है which of the following statement is correct about the national park, कि इनमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट नेशनल पार्क के लिए सही है। ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन ए कहता है multipurpose protected areas to preserve genetic diversity in representative ecosystem. Hindi में कहा जाए तो प्रतिनिधि पारिस्थितिक तंत्र में अनुवांशिक विविधता को संरक्षित करने के लिए बहुउद्देशीय संरक्षित क्षेत्र। ऑप्शन बी कहता है a reserve area meant for preserving its natural vegetation, wild life and natural beauty. कहा जाता है एक आरक्षित क्षेत्र जो अपनी प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीवन और प्राकृतिक सुंदरता के संरक्षण के लिए है। तीसरा है reserve area meant for prevention for development of endangered species. Hindi में कहा जाए तो एक आरक्षित क्षेत्र जो लुप्त प्राय प्रजाति को संरक्षित व विकास करने के लिए है। और डी कहता है ऑल ऑफ द एबव, यानी सभी। तो आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इसमें ऑप्शन बी सही है। ऑप्शन बी क्या कहता है कि बेसिकली एक ऐसा क्षेत्र जहां पर जीव जंतु, पेड़ पौधे और प्राकृतिक सुंदरता को संरक्षित करने की बात की गई है। अगर आप ऑप्शन सी की बात करेंगे तो उसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज की बात की गई थी, संकटग्रस्त प्रजातियों की बात की गई थी। तो केवल संकटग्रस्त प्रजातियां नहीं बल्कि प्राकृतिक सुंदरता भी महत्वपूर्ण है। तो ऑप्शन डी तो अपने आप गलत हो गया, ऑप्शन सी भी गलत हो गया। अगर ऑप्शन ए की बात करेंगे तो यहां पर लिखा मल्टीपर्पज प्रोटेक्टेड, तो मल्टीपर्पज नहीं है ये, ये एक ही पर्पज है कि इनकी सुरक्षा करना, तो मल्टीपर्पज नहीं होता। आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई हैं। और जितने लोगों को इसके बारे में जानकारी प्राप्त करनी है कि इससे रिलेटेड न्यूज़ हमें कहां मिल सकती है, तो देख लीजिए हमारा जो TELEGRAM CHANNEL है उसका लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर के आप चीजों को ले सकते हैं। हमारे रेगुलर अपडेशन, रेगुलर पीडीएफ्स वहां पर भी अवेलेबल रहते हैं। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं हम लोग जल्दी से और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है सामने आने वाला है। अगला क्वेश्चन बेसिकली ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है दो टेलीफोनिक कंपनी या दो कम्युनिकेशन से संबंधित कंपनियों के मर्जर से। आप लोगों ने सुना होगा दो कंपनी थी वोडाफोन और आइडिया। अगर हम वोडाफोन और आइडिया नाम की दोनों कंपनी की बात की जाए तो आपने देखा कि जब से रिलायंस के जियो ने मार्केट को कैप्चर किया तब से हमारी जितनी भी टेलीफोनिक कंपनियां हैं, मोबाइल फोन की कंपनियां हैं, निश्चित रूप से उनके मार्केट में काफी ज्यादा डाउनफॉल आया है। अब नेटवर्क की कंपनी में जब डाउनफॉल आया तो निश्चित रूप से मर्जिंग स्टार्ट हो गई और यहां पर वोडाफोन और आइडिया ने आपस में मर्जिंग कर ली। तो अब इन दोनों ने मर्ज करके एक नई कंपनी बनाई है। तो क्वेश्चन है Vodafone Idea virtually unveiled their new integrated brand identity, और नई इंटीग्रेटेड ब्रांड आइडेंटिटी का नाम है VI। Recently where the headquarter of the Vodafone Idea located. तो आपको ये बताना है वीआई जो वोडाफोन आइडिया का इसका हेडक्वार्टर कहां स्थित है। चार ऑप्शन है, चंडीगढ़, गुवाहाटी, पणजी और मुंबई। आपके सामने चार ऑप्शन भी है, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। निश्चित रूप से इसका आंसर बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग, इसका आंसर है ऑप्शन डी यानी मुंबई। तो जी हाँ, जितने लोगों ने ऑप्शन डी बताया है तो Mumbai is the right answer. तो ये कंपनी का नाम याद रखिएगा, वी आई जो कंपनी है बेसिकली वो वी फॉर वोडाफोन और आई फॉर आइडिया, इनकी मिलकर की कंपनी है। आपने कुछ समय पहले न्यूज़ भी देखी थी कि इन्होंने अपने नए डेटा पैक निकाले हैं और ये जियो को टक्कर देने के लिए नए डेटा पैक्स निकाले हैं, जिसमें से कुछ पैक तो जियो से भी अच्छा डेटा पैक दे रहे हैं। तो आई होप आप लोगों को अगर चाहिए होगा या आप लोगों को अगर इंटरेस्ट होगा तो निश्चित रूप से आप वहां पर जाकर के एक नई सिम का भी लाभ उठा सकते हैं। तो यहां तक की चीजें क्लियर। बहुत लंबा ऐड आता है संपत्ति, मैं बात करूंगा, ऐड को छोटा बनाने का प्रयास करूंगा आगे से ताकि ऐसी कोई दिक्कत ना रहे। चलिए ऐड लंबा है शायद इसीलिए चीजें याद भी हैं, ठीक है, आगे याद रखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है बेसिकली कि जो Mahatma Gandhi marine national park है ये कहाँ स्थित है। देखते हैं हम में से कितने लोग इसका सही आंसर बता पाते हैं। ऑप्शन देखते हैं, लक्षद्वीप समूह, दूसरा है अंडमान निकोबार, तीसरा है दादर नागर हवेली, चौथा है दमन एंड दीव। देखते हैं इसका आंसर कौन बता पाता है। मुझे ये कहना गलत था कि कौन बता पाता है, आई होप सभी लोग सही बता रहे हैं और option B is the right answer. जी हाँ, मेरी तरफ से भी आपको एक लाइक बनता है, ऑप्शन बी यानी Andaman Nicobar is the right answer. अच्छा, यहीं पर अगर मैं एक क्वेश्चन और पूछ लूं कि वो कौन से दो यूनियन टेरिटरीज केंद्र शासित प्रदेश हैं जिन्हें हाल ही में मर्ज कर दिया गया, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। प्रिया यादव, इस बार क्वेश्चन बदल गया, आप समझ नहीं पाई, कैपिटल हमने नहीं पूछा, हमने पूछा इस समय कि वो कौन से दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनको हाल ही में मर्ज कर दिया गया। देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं।
और जैसा मैं देख पा रहा हूं प्रिया ने अपने इस कंसिस्टेंसी को बनाए रखा और निश्चित रूप से उन्होंने बिल्कुल सही बताया ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। अगर हम कहें दादरा एंड नागर हवेली और कहा जाए दमन एंड दीव, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है। बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है। और आप में से कितने लोग बता सकते हैं लक्षद्वीप ग्रुप जो है, लक्षद्वीप समूह, इसकी कैपिटल क्या है? देखते हैं ये कितने लोग बता पाते हैं। लक्षद्वीप समूह की राजधानी क्या है, बताइए भाई। श्वेता बिल्कुल सही बताया, Kavaratti is the right answer. Sushma, Sanju, Priya, Shweta बिल्कुल सही आंसर है, सभी लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। Kavaratti is the right answer. Deepika, Sampatti, भाई हमारे बॉयज कहाँ गए? लड़कों तुम लोग भी आगे आओ भाई। हाँ ऋषि का भी आया, ऋषि तुमने केवल जे लिखा भाई, कम से कम पूरा नाम तो लिख देते। चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं आ, अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है इसको भी ध्यान से देखिए। निश्चित रूप से ये क्वेश्चन एक स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड है, डाटा या आंकड़ों से संबंधित है। क्वेश्चन कहता है according to the report titled levels and trends in child mortality, child mortality मतलब शिशु मृत्यु दर, India's child mortality rate has declined from 3.4 million in 1990। कहा जाए 1990 में लगभग 34 लाख लोग या 34 लाख बच्चों की मृत्यु हुई थी, तो अब वो घटकर कितना हो गया है आपको ये बताना है। तो इसमें कई सारी चीजें याद रखना है कि ये जो मोर्टेलिटी है, मोर्टेलिटी माने होता है मृत्यु दर। दूसरी बात, ये जो रिपोर्ट निकाली गई ये किस नाम से निकाली गई, तो levels and trends in child mortality, तो levels and trends in child mortality नाम से निकाली गई है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है 7.63 लाख, दूसरा है 10.36 लाख, तीसरा है 8.24 लाख और डी है 7.14 लाख। देखते हैं आप में से कितने लोग इसका सही आंसर बता पाते हैं। यहां पर ऑप्शन डाइवर्सिफाइड हो गया निश्चित रूप से, ए बी सी डी लगभग सारे आंसर मिक्सअप आ रहे हैं निश्चित रूप से। तो मुझे लगता है कंफ्यूजन को ज़्यादा लंबा खींचना नहीं चाहिए, आप लोगों को यहीं पर सही आंसर बता देना चाहिए। और बेसिकली इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी का मतलब है 8.24 लाख। तो याद रखिएगा option C is the right answer. चलिए, तो ऑप्शन सी मतलब 8.24 लाख। तो आप पहले देखिए, पहले हमारे तो 34 लाख और अब 8.24 लाख, तो निश्चित रूप से जो मृत्यु दर है उसमें काफ़ी तेजी से कमी आई है। और जब हम लोगों ने मोर्टेलिटी समझ लिया तो आप बता सकते हैं क्या जो बर्थ रेट होता है, जिसे हम लोग जन्म दर कहते हैं, उसे किस नाम से जाना जाता है, कौन सा पर्टिकुलर टर्म है? जैसे मृत्यु दर को मोर्टेलिटी कहा गया तो जन्म दर को क्या कहा जाता है, बर्थ रेट को क्या कहा जाता है, देखते हैं। जी हाँ श्वेता मैम, आपका फिर से सही था, मैं मानता हूँ जी।
जन्म दर को क्या कहा जाता है? तो प्रिया ने, जया ने, स्वीटी, संगीता, लगभग सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, मीनाक्षी का भी सही है। चलिए गुड, बिल्कुल सही आंसर दिया। Natality is the right answer. Basically जन्म दर को नेटेलिटी कहा जाता है और मृत्यु दर को मोर्टेलिटी कहा जाता है। देवेंद्र बहुत देर बाद आए लेकिन बिल्कुल सही आंसर के साथ आए। चलिए ममता मैम भी साथ में है, प्रज्ञा, ज्योति, चलिए बिल्कुल सही है। तो हम लोग जल्दी से आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं और अगला क्वेश्चन क्या कहता है इसको भी ध्यान से देखिए। ये क्वेश्चन बेसिकली हिमालय दिवस से संबंधित है। तो अगर हिमालय दिवस की बात की जाए तो निश्चित रूप से हिमालय एक पर्वत है। तो आप में से पहले तो ये बता दीजिए हिमालय दिवस कब मनाया जाता है। देखते हैं इसका आंसर कितने लोग बताते हैं। ऑप्शन बता देता हूं, ninth of September, tenth, seventh of September, tenth of September और इलेवेंथ ऑफ सितंबर। आपके सामने चार ऑप्शन भी दिए गए हैं। देखते हैं इसका सही आंसर कौन बता पाता है। जी हाँ, option A ninth of September is the right answer. अब सवाल ये उठता है कि हिमालय दिवस को क्यों मनाया जा रहा है? हिमालय आज का तो है नहीं, इतने साल पुराना पर्वत, तो हिमालय दिवस को मनाने का पर्पस क्या है? देखते हैं इसमें से कितने लोग हैं जो पर्पस को समझ पाए हैं। कोई बता सकता है what was the reason behind that to celebrate this Himalayan day? तो हिमालय दिवस को मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है, देखते हैं कौन बता पा रहा है। बताइए भाई, हिमालय दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? किसी को कोई आइडिया नहीं है? श्वेता मैम का कहना है due to benefits diversity of herbs. चलिए एक आइडिया बताया, गुड, बताइए और बताइए जल्दी जल्दी। Because it's protected our nation from enemies, Sanju का आंसर है, ये भी बिल्कुल सही बात है, बात तो बिल्कुल सही है, गुड। और बताइए, प्रोटेक्टेड फॉर हिमालय, संपत्ति मैम का कहना है प्रोटेक्शन फॉर हिमालय, बिल्कुल सही आंसर है। और बताएं, contains huge biodiversity of flora, flora के साथ साथ फुन्ना भी लिख सकते थे क्या? फ्लोरा एंड फुन्ना दोनों होता है शायद। Protection of nature, saving the वनस्पति, और सबका मर्ज करके फाइनल आंसर दे दिया गया था। Purpose of this event to send the message on our future generation to create a sense responsibility among them towards the nature and Himalayas. और निश्चित रूप से उन्होंने ये भी डिस्क्लेमर दे दिया कि ये बेसिकली कॉपीड है। तो देख लीजिए उन्होंने भी ये बता दिया कि उन्होंने कॉपी करके आंसर बताया, आंसर तो सही बताया कि निश्चित रूप से हिमालय में जो भी बायोडाइवर्सिटी है, जो भी जैव विविधता है, चाहे वो फ्लोरा हो चाहे वो फुन्ना हो, यानी जीव जंतु हो चाहे वो पेड़ पौधे हो, निश्चित रूप से उनके लिए हमारी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, हम उनको समाप्त ना करते जाएं और आगे अपने फ्यूचर जनरेशन को भी एक मैसेज दे करके जाएं कि हम लोग इसकी सुरक्षा के लिए कितने अधिक प्रतिबद्ध थे।
तो अभी तक तो हम लोगों ने केवल लॉस ही लॉस किया है। निश्चित रूप से अब एक समय आ गया है जब हमें अपनी जिम्मेदारियों का समझना पड़ेगा पर्यावरण के तहत। और दूसरी बात, अगर हमने खुद जिम्मेदारियों को नहीं समझा तो निश्चित रूप से अगर हम इतने निष्ठुर हो गए तो आने वाली पीढ़ी और भी अधिक नुकसान करेगी और निश्चित रूप से यह बहुत लंबे समय तक संरक्षित नहीं रह सकते। और आप एक बात बता दें, जो आप मदर नेचर को जानते हैं, मदर नेचर यानी माँ प्रकृति की बात करें तो वो बहुत क्रूअल है। क्रूअल का मतलब है कि अपनी जो माँ होती है वो बेसिकली अगर आपकी गलती होती है वो छुपा भी देती है, लेकिन जो मदर नेचर है उनका सीधा सीधा है, वो जस्टिस के लिए जानी जाती हैं। अगर आपने गलत किया तो निश्चित रूप से अब सही करने का समय आ गया है कि हम गलती करते करते इतनी देर ना हो जाए जिसकी भरपाई भी हम ना कर सके। तो निश्चित रूप से यह इसीलिए किया मनाया जाता है ताकि आने वाली पीढ़ियों में भी इसके लिए एक मैसेज आए कि हमें इस संपदा को, इस धरोहर को, मॉर्टगेज को संरक्षित रखना है और अपने आगे आने वाली पीढ़ियों को भी सफलतापूर्वक देना है। जी श्वेता मैम बिल्कुल सही कह रही हैं, टिट फॉर टेट कहा जाता है कि जैसा नेचर के साथ करोगे वैसा ही आपके साथ होगा। जी बिल्कुल सही, आप लोगों को हिंदी में भी एक मुहावरा है, कहा जाता है अगर दूसरे के लिए गड्ढा खोदोगे तो खुद भी उस गड्ढे में ही गिरोगे। मुझे नहीं पता ये मुहावरा कितना सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है, लेकिन खैर जितनी भी चीजें हैं, चीजों को समझाने के लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए जो नाइन्थ ऑफ सितंबर है उसे मनाया जाता है हिमालय दिवस के रूप में। अच्छा, आप में से कितने लोग हैं जिन्हें जनवरी और फरवरी, फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज याद हैं? जी बिल्कुल सही कहा Meenakshi, corona is the best example, बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ, हम में से कितने लोग हैं जिन्हें जनवरी और फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज याद हैं? देवेंद्र, श्वेता, प्रिया, ऋषि, आरती, सुनिधि, रूपा, मीनाक्षी, सुमन, प्रिया, शालू, एकता, अर्चना, काजल, प्रिया, जया, संपत्ति, लगभग सभी लोगों को याद हैं। तो याद है तो कभी ना कभी रिपीट फायर राउंड खेला जा सकता है आप लोगों के साथ। जी ईशा को भी याद है, तस्नीम को भी है, गुड, ममता को भी याद है, वेरी गुड। तो क्या इसके साथ रिपीट फायर राउंड में भी चला जा सकता है? आज नहीं होगा, परेशान मत होइए, आज नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आगे कभी रिपीट फायर राउंड में निश्चित रूप से इन डेज को भी हम पूछेंगे। ये इसलिए पूछेंगे ताकि हमें ये कंफर्म हो जाए कि आप लोगों को याद है, और इसके पार्ट टू में हम मार्च, अप्रैल, मई, जून तक की सीरीज को भी फिर आगे बढ़ा सकें। तो अगर हम मुझे कंफर्म हो जाता है कि इतने आपको याद है तो हम आगे भी बढ़ेंगे, और जब यहीं पर कंफ्यूजन रहेगा कि हमें याद है या नहीं है तो निश्चित रूप से पहले इनको ही याद करने के लिए समय देना पड़ेगा। तो इसके साथ अब तक आवाज पहुंच पा रही है, कनेक्शन क्लियर है? चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज के इस सेशन के अंतिम प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। और लास्ट क्वेश्चन क्या है, अब इसको भी ध्यान से देख लीजिए।
अंतिम प्रश्न कहता है, कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर जो बी बी एस येदियुरप्पा जी हैं, उन्होंने बेंगलोर में एक फ्लाईओवर का उद्घाटन किया। तो सवाल ये उठता है, इस फ्लाईओवर का नाम क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन है, पहला है महात्मा गांधी, दूसरा है भगत सिंह, तीसरा वीर सावरकर और चौथा है सुभाष चंद्र बोस। निश्चित रूप से इसको लेकर के काफी ज्यादा डिस्प्यूट डिस्प्यूट्स थे या कई सारे कॉन्ट्राडिक्शंस इसमें आ रहे थे कई सारे लोगों ने, लेकिन निश्चित रूप से अंतिम रूप से जो नाम दिया गया वो नाम दिया गया बेसिकली वीर सावरकर जी को। तो निश्चित रूप से वीर सावरकर जी के नाम पर यहां पर एक फ्लाईओवर का उद्घाटन किया गया कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जी के द्वारा। तो निश्चित रूप से option C Veer Savarkar is the right answer. चलिए सेशन की अंतिम कड़ी के रूप में आगे चीजों को बढ़ाते हुए मैं आपसे अंतिम में एक बात कहना चाहूंगा कि निश्चित रूप से जितना आप लोगों की रिप्लाई मिलते हैं, मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी इंजॉय करते होंगे, चीजों को याद भी करते होंगे, चीजों को समझते भी होंगे। और निश्चित रूप से अब ये क्लास नहीं, अब एक परिवार हो गया है। इस परिवार में कुछ हम भी कहते हैं, कुछ आप भी कहते हैं, और हम लोग निश्चित रूप से इस परिवार को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। कई बार लोगों का ये कहना है कि हमारी बात नहीं सुनी जाती, निश्चित रूप से ऐसी बात नहीं है। आपकी बात जिस दिन हमारे समझ में आएगी तो वो, या जिस दिन हमारी नज़र में आ जाएगी, मैं उस बात को भी आगे लेकर के चलूंगा। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। हमारा परिवार ऐसे ही बढ़ता रहे, जैसे कि हम लोगों ने एक प्लान बनाया है कि हमेशा एक साथी को लेकर के आगे चलेंगे, किसी एक साथी को जोड़ते चलिए, अपने परिवार को बढ़ाते चलिए। कहा जाता है बढ़ने से, बढ़ाने से खुशियां भी बढ़ती हैं और ज्ञान भी बढ़ता है। तो बांटते रहो, चीज़ों को देखते रहो। निश्चित रूप से इसी प्रकार से सेशन को लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और नोटिफिकेशन बेल को भी टैप करते रहिए ताकि चीज़ें आपको दिखाई दे जाएं। और आने वाले समय में शायद, मैं कंफर्म नहीं कह रहा हूं, आने वाले समय में ये जो हमारा सेशन है, इस सेशन के टाइमिंग्स में भी कुछ चेंज किया जा सकता है। तो निश्चित रूप से अगर चेंज होगा तो नोटिफिकेशन या बेल आइकॉन को टैप कर लीजिए ताकि आपको उसके बारे में भी जानकारी मिल जाए। तो ऐसा कुछ प्लानिंग की जा रही है, आगे कुछ प्लानिंग होगी तो वो भी आपको बताया जाएगा। इसके साथ आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए, आपके स्वस्थ परिवार और स्वस्थ शरीर की ध्यान में रखते हुए मैं अपनी बात को यहीं पर समाप्त करता हूं। धन्यवाद।